दुर्ग शहर के जरजर सलकों को लेकर मोदी आर्मी के पदाध हिकारियों ने किया आनोखा प्रदर्शन बैल गाड़ी पर प्रतिकात्मक रूप से मुख्यमंत्री भुपेश बगहेल वन नगरिय प्रशासन मंत्री शिव डहरिया को बैठा कर कराया नगर भ्रमण शहर के जनता को हो रही परिशानियों को देखते हैं दुर्ग शहर की जरजर सलकों के कारण आए दिन जरजर सलके दुर्गटनाओं का कारण सामित हो रही है जिस पर शहर विदाक अर्णूगरा वहापार का ध्यान नहीं होने से मोदी आर्मी के सदस्यों ने अनोखा प्रदर कराया और अपना आक्रोश व्यक्त किया होर तलब है कि मोधी आर्मी के द्वारा निकाली गई इस बैल गाड़ी यात्रा में शहर विधाक रुन्वूरा और निगम महाप और दिरजबाक लिवाल भी प्रतिकात्मक रूप से शामिल रहे जो शंकर नगर से प्रारम होकर शहर क जर जर सडकों से गुजरते हुए अगरसिंचोक पर समाप्त होई या प्रतिकात्मक रूप से बैल गाड़ी में बैठे मुखी मंतरी वर नगरी प्रशासन मंतरी को कार से रवाना किया गया मोधी आर्मी के इस प्रदर्शन में बैंट बाजी के साथ बड़ी संक्या में जिन्दमोधी आर्मी के वरुन जोशी ने मीडिया की समक्ष जानकारी दी सहर का जहां हो किसी राज्य में किसी मोडल की कैसी कि सकते हैं क्योंकि आप देखेंस यह कोई नहीं है तो वह सबसे उपर होन चीए महापौर जी साथ में हैं आप यहीं बताएंगे कितने दोशी है विधायक जी साथ में हैं क्योंकि दोनों कहीं ने कहीं यहां इस्थानी जन पर्तिती हैं, आपन बागलीवाल जी जो महापोर है वो नगर निकाय मंत्री से फंड मंग सकते हैं, बागलीवाल जी बुपेस बगर से मंग सकते हैं, बुपेस सरकार से मंग सकते हैं, लेकिन फंड कहीं नहीं आ रहा, सड़ के जर जर हो चुकी है इसलिए आज ये पर्दसंग किया गया है ग्रेन एसीन नीवस के लिए दुरू किसे नसीम फारू की की रिपोर्ट